लगभग लगभग बारह हजार करोड़ का किंगफिशर फ्रॉड करके vijay maliya भागा लंदन, लगभग लगभग चौदह हजार करोड़ का पी एन बी बैंक से फ्रॉड करके nirav modi भागा लंदन, और लगभग लगभग आठ हजार करोड़ का I P L fraud करके ललित मोदी भागा लंदन। ये सारे इंडिविजुअल फ्रॉड करके, क्राइम करके लंदन क्यों भाग जाते हैं? अगर कभी आपके मन में भी ये सवाल आया तो ये वीडियो सिर्फ आप ही के लिए बना है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो हेलो एवरीवन, मैं हूं राहुल, मोटिवेशनल स्पीकर और बिजनेस मेंटोर, और लेकर आया हूं आपके लिए एक नया वीडियो कि सारे इंडिविजुअल फ्रॉड करके लंदन ही क्यों भाग जाते हैं। देखिए वीडियो को बड़ा ध्यान से देखिएगा, काफी इंफॉर्मेटिव और काफी एजुकेशनल वीडियो होगा। देखिए कोई भी दो कंट्री, चाहे वो इंडिया यू एस ए हो, इंडिया यू के हो, इंडिया बांग्लादेश हो, या फिर रशिया यू एस ए, रशिया यू के, कोई भी दो कंट्री, हर कंट्री के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट जरूर बनता है, एक डॉक्यूमेंट जरूर बनता है जिसे extradition treaty कहते हैं। देखिए ये extradition treaty होती क्या है? देखिए extradition treaty का मतलब दो कंट्रीज के बीच में एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो ये प्रूफ करने के लिए या इस फैसिलिटी के लिए बनाया जाता है कि अगर एक कंट्री से कोई इंडिविजुअल फ्रॉड करके किसी दूसरी कंट्री में चला जाता है, फॉर एग्जाम्पल vijay maliya भारत के अंदर किंगफिशर फ्रॉड करके वो लगभग तेरह हजार करोड़ का फ्रॉड करके लंदन भागे। सो, अब यहां पे extradition treaty काम करेगी इंडिया और लंदन के लिए। सो, इंडिया एक extradition treaty बनाया कि हमारे कंट्री से vijay maliya नाम का इंडिविजुअल किंगफिशर कंपनी के तेरह हजार करोड़ का फ्रॉड करके भागा है। अब यह बात बता दी जाएगी लंदन के अंदर। सो, लंदन के अंदर भी एक extradition treaty बनाई गई है। इस ट्रीटी के तहत होगा क्या कि सारे डॉक्यूमेंट, सारे लिंक्स, पिक्चर्स, बैंक अकाउंट की डिटेल और सारे प्रूफ कलेक्ट करके इंडियन गवर्नमेंट लंदन गवर्नमेंट के हैंड ओवर कर देगी। अब लंदन गवर्नमेंट ये केस चलाएगी अपने कोर्ट के अंदर vijay maliya के ऊपर। फिर वहां ये समझा जाएगा कि ये केस एक्चुअली जेन्युइन है या फ्रॉडुलेंट केस है। अगर ये केस प्रूफ हो जाता है सो लंदन गवर्नमेंट मतलब कोई दूसरा कंट्री उस इंडिविजुअल को वापस से उसके होम कंट्री के अंदर डिपोर्ट कर देगा। इस फैसिलिटी के लिए कि कोई इंडिविजुअल फ्रॉड करके किसी दूसरी कंट्री में छुप ना जाए, दो कंट्रियों के बीच में extradition treaty बनाई जाती है। फिर भी भारत से एक सौ इकतीस लगभग लगभग केस ऐसे हैं जो भारत से फ्रॉड करके लंदन चले गए, लेकिन उनमें से सिर्फ एक परसेंट ऐसे इंडिविजुअल थे जो लंदन से वापस इंडिया में आ पाए। सो ऐसा क्यों हुआ? जब extradition treaty बनाई गई तो फिर इंडिविजुअल लंदन भाग जाते हैं तो फिर वापस क्यों नहीं आ पाते? तो देखिए ये जो बड़े कंट्रीज है ना, ये इस extradition treaty को एक खेल बना चुके हैं। ये इस extradition treaty से कुछ ऐसे आर्टिकल, कुछ ऐसे क्लॉज निकाल चुके हैं जिससे कि एक क्रिमिनल इंडिविजुअल का welcome करने लग जाते हैं। बात करें यू के की या लंदन की या किसी और भी कंट्री की, तो देखिए समझिएगा ये जितने भी इंडिविजुअल भारत से फ्रॉड करते हैं वो सबसे पहली चॉइस रखते हैं लंदन की, क्योंकि लंदन गवर्नमेंट इन्हें अलाउ करती है कि भाई तुम फ्रॉड करके आए हो, तुम बहुत सारा पैसा अपने साथ लेकर आए हो, सो लगभग लगभग एक मिलियन डॉलर से ज्यादा या एक मिलियन पाउंड से ज्यादा या एक मिलियन यूरो से ज्यादा, बेसिकली दो मिलियन यूरो के आसपास का पैसा तुम हमारी इकोनॉमी में इन्वेस्ट कर दो। मतलब ये कंट्रीज एक क्रिमिनल को, फ्रॉडुलेंट इंडिविजुअल को पूरी तरह से अलाउ करती हैं।
कि तुम हमारी कंट्री के अंदर आ सकते हो, लेकिन अपने पैसे का दो मिलियन डॉलर, यूरो, पाउंड हमारे कंट्री, हमारी इकोनॉमी में इन्वेस्ट करो। तब अगर आपने ऐसा किया सो आपको वहां रहने की परमिशन, वहां उनको घर मिल जाएगा, बेसिक फैसिलिटी मिल जाएगी, खाने पीने की फैसिलिटी मिल जाएगी, और तो और आपको वहां का गोल्डन वीजा कार्ड मिल जाएगा। अब वहां से ये जो गोल्डन कार्ड होगा इसे ई बी फाइव भी कहते हैं। अब इसके तहत वो वहां पे आराम से रह सकता है, आराम से अपनी लेविश लाइफ को जी सकता है। इसीलिए जितने भी इंडिविजुअल होते हैं वो फ्रॉड करके सबसे पहली चॉइस रखते हैं लंदन की। और इतना ही नहीं, मैं आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूं कि जो भी लोग फ्रॉड करते हैं, जिनके पास भी ब्लैक मनी होती है, वो अगर अपनी ब्लैक मनी को सेव करना चाहते हैं तो सबसे पहली चॉइस होती है स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड का स्विस बैंक आपको ब्लैक मनी रखने की पूरी परमिशन देता है, जिसके बारे में आप सब ऑलरेडी जानते हैं। और अगर आपके पास ब्लैक मनी है लेकिन आप बैंक में जमा नहीं करना चाहते, सो मॉरिशस एक ऐसी जगह है जहां पर आप अपने ब्लैक मनी से कंपनी को खोल सकते हैं और उस कंपनी से जो भी रेवेन्यू प्रॉफिट कमाएंगे उसे वापस इंडिया में एज अ व्हाइट मनी लेकर आ सकते हैं। लेकिन ऐसा क्या है कि इंडिविजुअल फ्रॉड करता है, लंदन चला जाता है पर वापस नहीं आता? सो देखिए, इस बात का जवाब भी ना इस एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी के अंदर ही छुपा है। देखिए, कोई भी इंडिविजुअल जो फ्रॉड करता है, फॉर एग्जाम्पल nirav modi ने फ्रॉड किया, भारत से फ्रॉड किया और वो चला गया लंदन। सो जैसे ही कोई इंडिविजुअल फ्रॉड करता है, सो भारत की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर थोड़ी सी एक्टिव हो जाती है। ये तुरंत लंदन की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर को इन्फॉर्म कर देती है कि भाई हमारे कंट्री से एक इंडिविजुअल इस तरह का फ्रॉड, एक पी एन बी बैंक से तेरह हजार करोड़ का फ्रॉड या चौदह हजार करोड़ का फ्रॉड करके आपके कंट्री के अंदर आया है। ये उसके डॉक्यूमेंट्स है, लिंक्स है, बैंक अकाउंट डिटेल है और फ्रॉड की थोड़ी इंफॉर्मेशन, बेसिक जानकारी उस कंट्री को पहुंचा दी जाती है। अब क्योंकि nirav modi लंदन में रहते हैं तो वहां पर उस कोर्ट में उनकी लॉयर, उनकी गवर्नमेंट और उनकी एक्सटर्नल मिनिस्ट्री के अंडर में उनके ऊपर केस चलेगा। इस केस के अंदर काम करेगा आर्टिकल सिक्स। वो आर्टिकल सिक्स ये कहता है कि चाहे वो कंट्री उस इंडिविजुअल के ऊपर जो फ्रॉड करके वहां छुपा है उसके ऊपर केस चला ले, लेकिन अगर केस होम कंट्री में पूरी तरह से प्रूव नहीं हुआ है, पूरी तरह से उस केस की सुनवाई नहीं हुई, उस केस का कोई रिजल्ट नहीं आया, मतलब ये प्रूव नहीं हो पाता कि nirav modi ने ही फ्रॉड किया है, तो इस एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी को पूरी तरह से इनवैलिड मान लिया जाएगा आर्टिकल सिक्स के चलते, और वो इंडिविजुअल जो क्राइम करके लंदन, यू के या स्विट्जरलैंड या मॉरिशस में छुपा हुआ है उसे वापस भेजा या डिपोर्ट नहीं किया जाएगा। और इसी आर्टिकल सिक्स को यूज करते हैं सारे क्रिमिनल और फ्रॉडुलेंट इंडिविजुअल। ये जानते हैं कि केस इंडिया में प्रूव होने से पहले ही फ्रॉड करते ही सबसे पहले चले जाते हैं लंदन में, क्योंकि लंदन जाने के बाद आर्टिकल सिक्स इन पर वैलिड हो जाता है। और मान लीजिए कि किसी रीजन से कोर्ट के अंदर यह प्रूव भी हो जाता है, कोई इंडिविजुअल भारत से फ्रॉड करके भागा और भारत के अंदर उसका केस प्रूव भी हो गया कि उसी इंडिविजुअल ने फ्रॉड किया है, और वहां आर्टिकल सेवन काम आता है इस एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी का। अब आर्टिकल सेवन क्या कहता है? आर्टिकल सेवन ये समझाता है कि अगर किसी फ्रॉडुलेंट इंडिविजुअल ने, क्रिमिनल ने अपनी सुनवाई के टाइम पीरियड पे, अपने चांस ऑफ स्पीकिंग के टाइम पे यह कह दिया कि अगर आपने मुझे डिपोर्ट किया तो डिपोर्ट करने वाली कंट्री के अंदर मुझे फांसी की सजा हो जाएगी, या मुझे मारा पीटा जाएगा, मेरे साथ हरासमेंट किया जाएगा, मुझे गंदी जेल में रखा जाएगा जहां जेलों की कंडीशन खराब है, तो वहां उस होस्ट कंट्री मतलब लंदन के अंदर या यू के के अंदर वहां ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट उस क्रिमिनल का, फ्रॉड का सपोर्ट करने खड़े हो जाते हैं। वो कहते हैं कि भाई आपने हमारी कंट्री के अंदर इतना सारा इन्वेस्टमेंट किया, इकोनॉमी में इतना सारा एक्सेलरेशन लेकर आए हो, इकोनॉमी में इतना सारा फ्लोरिशिंग पैसा लेकर आए हो, हम तुम्हारे साथ गलत नहीं होने देंगे। और इस तरह से जितने भी फ्रॉड करने वाले और क्रिमिनल मेंटालिटी वाले लोग हैं ये सब जाकर के छुप जाते हैं इन बड़े देशों के अंदर, क्योंकि वहां से इनके ऊपर extradition treaty का आर्टिकल सिक्स और सेवन बिल्कुल वैलिड नहीं होता। ये छोटी सी वीडियो थी आपको ये बताने के लिए कि लंदन में ही लोग क्यों भागते हैं। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करके शेयर करेगा और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करेगा और हाँ बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। मेरे इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।